Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं lav kumar. एक तरफ जहां कोरोना का कहर रोज बढ़ता जा रहा है और हज़ारों लोगों की मौत हो रही है, वहीं जो लोग कोरोना से ठीक हो रहे हैं उन्हें एक खतरनाक बीमारी अपना शिकार बना रही है और इसकी वजह से अब तक कई लोगों की मौत हो चुकी है। वहीं कुछ की तो जान बचाने के लिए उनकी आंखें तक निकालनी पड़ रही हैं। और ये बीमारी है black fungus यानी mucormycosis. और ये बीमारी अब इतनी खतरनाक हो गई है कि राजस्थान सरकार ने बुधवार 19 मई को इसे महामारी घोषित कर दिया। तो चलिए इस वीडियो में जानते हैं कि ये black fungus क्या होता है, ये कोरोना से ठीक होने वाले मरीजों को ही क्यों हो रहा है, इसके लक्षण क्या हैं और इससे कैसे बचा जा सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आइए सबसे पहले ये जानते हैं कि क्या होता है black fungus या mucormycosis. तो जैसा कि इसके नाम से ही जाहिर है, ये एक फंगल इन्फेक्शन है और इस फंगस के कण हमारे वातावरण में पहले से ही मौजूद हैं। आप सभी ने कभी ना कभी ब्रेड पर लगी फंगस तो देखी ही होगी, लेकिन ये फंगस फ्रेश ब्रेड पर नहीं उगती है। जब बाहर का वातावरण इस फंगस की ग्रोथ को बढ़ावा देता है तभी ये उगती है। ऐसा ही हमारे शरीर के साथ भी है। इस फंगस के कण हमारे शरीर में सांस के द्वारा घुसते हैं, लेकिन जिन लोगों की इम्यूनिटी मजबूत होती है उनके शरीर में ये फंगस नहीं फैल पाते हैं और हमारी इम्यूनिटी से ख़त्म कर देती है। लेकिन जब फंगस के कण उन लोगों के शरीर में घुस जाते हैं जिनका इम्यून सिस्टम कमज़ोर है, जैसे डायबिटिक पेशेंट या फिर ऐसे मरीज जो लंबे समय से इलाज के दौरान स्टेरॉइड ले रहे हों, जिसकी वजह से उनकी इम्यूनिटी कमज़ोर हो गई हो, तो उनमें ये फंगस के कण ख़त्म नहीं हो पाते हैं और फिर नाक के रास्ते होते हुए ये साइनस को क्रॉस करते हैं और आंखों तक पहुंच जाते हैं, जिसकी वजह से आंखों की रोशनी जाने का खतरा होता है। वहीं एडवांस कंडीशन में ये फंगस ब्रेन तक पहुंच सकता है और फिर मॉर्टेलिटी रेट 50 से 80% तक हो सकती है। और इसी से बचने के लिए डॉक्टर्स आंखों को निकाल देते हैं ताकि ये और ना फैले। वहीं अब बात करते हैं कि ये कोरोना के मरीजों को ही क्यों निशाना बना रहा है। तो आपको मैं बता दूं कि ये कोरोना के सभी मरीजों को निशाना नहीं बना रहा है। black fungus सिर्फ उन्हीं कोरोना के मरीजों को शिकार बना रहा है जिन्होंने कोरोना के इलाज के समय बहुत ज़्यादा दवाइयाँ, इंजेक्शन या स्टेरॉयड ली हों, क्योंकि ज़्यादा स्टेरॉयड लेने से इम्यूनिटी कमज़ोर हो जाती है और ऐसे में अन्य बीमारियों की होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। वहीं aiims दिल्ली के निदेशक डॉक्टर रणदीप गुलेरिया का कहना है कि आमतौर पर कोरोना के इलाज में 5 से 10 दिनों तक के ही स्टेरॉयड की ज़रूरत पड़ती है। इससे ज़्यादा दिनों तक मरीज को ये दवाएं दी जाए तो black fungus की आशंका काफ़ी बढ़ जाती है। तो चलिए अब जानते हैं कि इसके लक्षण क्या-क्या हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन ने ट्वीट कर बताया कि आंखों में लालपन या दर्द, बुखार, खांसी, सिर दर्द, सांस में तकलीफ, साफ-साफ दिखाई नहीं देना, उल्टी में खून आना या मानसिक स्थिति में बदलाव black fungus के लक्षण हो सकते हैं। वहीं अब जानते हैं इससे बचने का क्या तरीका है। इससे बचने के लिए सबसे जरूरी है अपनी इम्यूनिटी को मजबूत बनाना। अगर आप डायबिटीज के मरीज हैं तो खास ध्यान रखिए और शुगर लेवल को बढ़ने ना दें। डाइट में प्रोटीन ज़्यादा लीजिए, कार्बोहाइड्रेट्स कम लीजिए और पानी की मात्रा में बिल्कुल भी कमी ना होने दीजिए। वहीं अगर आपको ये लगता है कि आप में black fungus के लक्षण हैं तो तुरंत डॉक्टर से मिलिए, क्योंकि इसके इलाज में जितनी देरी होगी उसका असर उतना ही बुरा होगा। उम्मीद करता हूं आपको इस वीडियो में black fungus के बारे में सभी जानकारी मिल गई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Thanks for listening.